पश्रुक्रिया राहूल अर्जगत याने खबरे विकास की खबरे फायदे की आईए शुरुआत करते हैं आज की टॉप लाइन से सारजनिक बैंकों के लिए अच्छी खबर वित्मंत्राले ने सरकारी बैंकों में बूजी डालने की प्रक्रिया की शुरुआत की इस साल बजट में 25,000 करोड रुपए देने का प्रस्ताव है बैंकों के प्रदर्शन के आधार पर दिये जाएंगे फंड्स बैलन्शीट को बहत्र बनाने में होगी मदद तेरा बैंकों को होगा फायदा मुंबई के आर्थिक अप्राद शाखा ने फैनेशल टेक्नालोजीस के 2000 करोड रुपए की परसंपत्तियों को किया अटैच बीते हफदा ही कंपनी के मालिक जिगनेश शाख को एंफोर्समेंट डिरेक्टेट ने किया था गरफतार कंपनी पर NSCL में 500 करोड रुपए के घृटाले का है आरू एंफोसिस और टीसिस के बाद जून दिमाही में आईटी दिगज कंपनी विप्रो के नतीजों ने भी किया निराश कंपनी के शुद मुनापए में 6% दीगी ग्राव और माइक्रो फिनांस कंपनियों के प्रदर्शन में जबरदस्त तुछाल एक साल में लोन बुक में 84 फिस्ती का हुआ इजाफा चोटे लोन लेने वालों की संख्या में बढ़ोतरी से लोन बुक 58,000 करोड पर पहुँचा और अगर आप इन्नुवेटर हैं कुछ अलग सा सोचते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है नीती आयोग और इंटल के बीच एक समझोता हुआ है वो बताएं कि अटल इन्नुवेशन के मिशन के तहत ये जो समझोता हुआ है उसमें देश पर के 6 से 12 तक के स्कूल में 500 अटल टिंकरिंग लैब स्थापित किये जाएंगे या त्याधुनित लैब होंगे और किताबी ज्यान के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी दी जाएगी इस लैब के जरीए देश में इन्नुवेशन को बढ़ाने पर फोकस होगा दस लाग से ज़्यादा बच्चों को इन्नुवेटर्स बनाने पर जोर दिया जाएगा are. If India has to growth at rates of 9-10% over the next three decades. India must become an very, very innovative society and our total factor productivity must rise very sharply and for us to become a very innovative society is very important, that we bring a radical change at the foundation and that is at the school level. और अब दुनिया वर के बाजारों की बात कर लेते हैं शुरुआत करते हैं अमेरिकी बाजारों से और कल कैसे बंद हुए अमेरिकी बाजार आपको बताता है मिला जुला रुख जो है वो बाजारों का देखने को मिला डाउजिंस ओपर 23 संग, S&P 500 3 अंग नीचे और पर, CAC 40, DAX, BEL ने मिला जुला कारोबार देखने को मिला, DAX में जरूर कुछ गिरावट जादा देखी गई, अभी कैसे चलना है, एशियाई बाजारों में भी इस वक्त जदादर गिरावट का माहौल है, स्ट्रेट टाइम से एनी सिंगापुर के बाजार को छोड़कर के कोरिया, चीन और जापान के बाजारों में गिरावट, SGS Nifty सो जो संकेत मिल रहा है, हो सकता है, भारती बाजार भी आज गिरावट के साथ शुरुवात करें, लेकिन कल भारती बाजार कैसे बंद हुए, वो भी आपको बता देते हैं, चलते चलते, भारती बाजार मुनाफ